सब्सक्राइब करिए स्री होम्यो यूटूब चैनल और पेल आइकॉन दबा कर सभी लेटिस्ट अपडेट सबसे पहले पाईए अज हम आप से बात करने वाले एक ऐसी पावरफुल रेमेडी के बारे में जो बहुत जादा यूजफूल है किसी में टरक है बैक्टिरियल इंफेक्शन में और खास तौर पे हैड़क के लिए ये रामबार मानी जाती है तो जिन लोगों को बहुत ज़्यादा सिर्धर्द की समस्या रहती है बिना किसी रिजन के हमेशा ही हेड़क होता रहता और कई सारी दमाईयां लेनी के बाद भी ये सिरदर्द सही नहीं होता है वो इस दवा का प्रयोग करके अपनी इस समस्या से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं तो आए दोस्तों अब हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं क्या आप अपनी हल्थ प्रॉब्लम से परिशान है तो समय गवाएं बिना पेस्ट होमेशा क्रीटमेंट पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और पेल आइकॉन दबाएं वीडियो सब्सक्राइब करने से पहले मैं आप सबी लोगों से कहना चाहूंगी जो भी मेरे चैनल शी होम में पे पहली बार आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकॉन को टैप कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सकें जब भी हम इस तरह का कोई भी नया इंफॉर्मेटिव वीडियो अप्लोड करते हैं यहां फ्री लाइप सेसन के लिए एब्री डे सेवन पीम पे आपको फ्री कंसल्टेंसी प्रोवाइड करते हैं तो आप साथ बजे हमारी लाइप क्लीनिक को जॉइन कर सकते हैं उसके लि करते हैं और आखिर कितनी सारे पैंकिलर्स खाएं क्योंकि यह सरदर्द हमेशा हर दूसरी तीसरे दिन फीर से आ जाता है कैसारे चेकब करहें पर ऐसी कोई परिशानी नहीं निकल रही है फिर भी हम्में हैडेक होता है कि हो सकता है तो कंजीशन की वज्जे से किसी भी तरह का congestive headache या sun stroke यानि बहुत से लोगों को धूप से इतनी ज़्यादा परिशानी होती कि धूप में जाते ही आँखें नहीं खोल पाते हैं या थोड़ी सी धूप लगते ही बहुत ज़्यादा सर में भयानक दर्द होने लगता है तो उन लोगों को जो बहुत ज़्यादा sensitive है धूप के लिए और उनको ये headache होने लगता है congestion बहुत ज़्यादा होने लगता है एक दो मैसा लगता है सर फट जाएगा आँखें बहुत ज़्यादा दर्द करती है और ऐसा लगता कि socket से बाहर निकल जाएंगी तो इतने तेज सिर दर्द के लिए ये medicine बहुत ज़्यादा useful है तो medicine है उसनिया उसनिया नाम की ये दवा बहुत ही beneficial है congestive headache में, sun stroke में खास तोर पर किसी तरह के sinus infection में respiratory trouble में या आपके urinary bladder की infection में खास तोर पर अकसर आपके जब भी आप test करवाते हैं अकसर कोई bacterial infection निकलता है staphylococcal या streptococcal infection निकलता है खास तर पर urinary bladder का infection urinary troubles में या respiratory troubles में आप जब check-up कराते हैं तो इस तरह के कोई infection आ रहा है बार-बार और आप कई तरह के treatment ले चुके सही नहीं हो रहा है तो ये medicine आपका बहुत अच्छा वर्क करती है आपकी immune system को enhance करती है और इन सभी तकलीफों से छुटकारा देती है और इसका traditional use लंबे समय से headache के लिए किया जा रहा है और बहुत ज़्यादा beneficial है अब बात कर लेते हैं कि ये headache आपको मैंने जैसा की बताए congestive type का हो रहा है बहुत ज़्यादा ऐसा लगता आपको congestion फील होता है खास तोर पे धूप में जाने से आखों में एकदम लालिमा चा जाएगी एकदम readiness चा जाएगी बहुत ज़्यादा दर्द करेंगी कि आप आख भी open नहीं कर पाएंगे या open करने की कोसिस करेंगे तो आखों से पानी आना स्टार्ट हो जाएगा sinus की दिक्कत स्टार्ट हो जाती है नाख बंध होना सर में बहुत भयानक दर्द होना तो ये सबी symptom आपके उसनिया के symptom है इसके साथ मैंने आपको बता है respiratory infection हो सकता है किसी तरह का या फिर आपको हमेशा कफ जमा रह सकता है या urine में infection निकलता है हमेशा तो इन condition में ये दवा बहुत ज़्यादा beneficial है बात कर लेते हैं आपको इसका 7 कैसे कर रहा है आपको लेना है उसनिया Q में उसनिया Q की 15 बुने आधिक पानी मिला के आपको सुबह सांग पीना होता है तो ये medicine बहुत ज़्यादा beneficial है उन सभी लोगों को जिनको chronic headache की problem रहती है chronic infection की problem रहती है तो आप लोग भी इस दवा को जरूर से यूज करिएगा आपके क्या review है आप YouTube की comment सक्षन में सजेस्ट कर सकते हैं कि किस को chronic headache में ये medicine यूज करने से लाब मिला है और अगर आप सभी को भी ये medicine मेरी तरह beneficial लग रही है तो आप इस वीडियो को आगे forward करिए ताकि सभी लोगों को इसकी जानकारी मिल सके बहुत ही cheap and best medicine है किसी भी homeopathic swap पे आपको आसानी से मिल जाएगी या आप online www.sheehomeyocenter.com से जाके order कर सकते है तो चलिए दोस्तों फिलहाल मैं डॉक्टर सत्या अब लेना चाहरी हूँ आप लोगों से जाज़त मिलते से तरह के अगले वीडियो में तब तक लिए नमस्कार जे हिंद जे भारत